जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में कहा गया है कि अगर तीन मैन, तीन मैन प्लस का फोर वुमेन प्लस का सिक्स बॉय इस काम को करें, किसी एक काम को करें तो वो पाँच दिन लेते हैं, ठीक है। फिर इसमें कहा गया अब women does the double, double the work man does. एक वुमेन जो है, एक वुमेन जो है वो मैन से डबल काम करती है। तो इसका मतलब एक वुमेन जो काम करेगी वो टू बाय यानी हाँ man women by two is equal to man के बराबर काम करेगी। मतलब कि एक वुमेन जो डबल काम करती है तो मैन कितना करेगा, उससे हाफ काम करेगा। फिर इसमें दे रखा है अब boy does the half work a man does, ठीक है। जो एक बॉय है वो मैन का क्या करता है, आधा काम करता है, ठीक है। तो इसमें क्या कहा गया कि, कि कितनी वुमेन उस पूरे काम को मिलकर करेगी, काम सात दिन में ख़त्म हो जाए। तो इसका मतलब मुझे वुमेन से कराना है, कितनी वुमेन पता करें तो मुझे सबको वुमेन में चेंज करना पड़ेगा। तो इसकी वैल्यू मैं यहाँ रख सकता हूँ, तो थ्री बाय में टू और ये वुमेन हो जाएगा, ये प्लस का फोर वुमेन मेरे पास ऑलरेडी था, प्लस का, इसको चेक करेंगे तो यहाँ पर देखिए मुझे बॉयज़ को वुमेन में चेंज करना है। तो ये देखो एक मैन कितना है, थ्री बाई, एक वुमेन, एक मैन जो है थ्री बाई टू वुमेन के बराबर काम करता है। तो इसकी वैल्यू को उठा के आप यहाँ रखेंगे तो ये वुमेन बाय में फोर आ जाएगा आपका इस टू में बॉयज़ के बराबर। तो एक बॉयज़ जो काम करता है वो वुमेन के पार्ट के फोर टाइम्स के बराबर करता है। तो इसका मतलब यहाँ पर रख दें सिक्स इंटू में वुमेन बाय में फोर is equal to में फाइव। तो इसको काटेंगे तो कितना आ जाएगा, दो और तीन, तो इसका मतलब कितना हो जाएगा, तीन और तीन छः, छः तीन बटे दो प्लस का तीन बटे में दो, ये वुमेन दे रखा है और ये प्लस का चार वुमेन दे रखा है बराबर में फाइव डेज में। तो इन दोनों को जोड़ेंगे छः तीन ही हो जाएगा, तीन प्लस का चार वुमेन इस इक्वल टू में फाइव हो जाएगा आपका पूरा। तो यानी कि सेवन वुमेन इसे पाँच दिन में करती हैं। तो अगर एक वुमेन से मैं काम कराऊं तो सेवन इंटू में फाइव डेज लगेंगे। बट मुझे बताना है कि ये पूरा जो काम जो हुआ है वो सात दिन में होगा। इसे सात से मैं डिवाइड करूँगा, सेवन डेज से डिवाइड करूँगा तो मेरे पास टोटल नंबर ऑफ मेरे पास वुमेन आ जाएगी। यानी कि मुझे इस पूरे काम को करने के लिए जो वुमेन चाहिए वो कितनी चाहिए, पाँच वुमेन चाहिए, ताकि ये काम पूरा पूरा सात दिन में ख़त्म हो जाए वुमेन के द्वारा। आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।